हेलो फ्रेंड्स, गुड इवनिंग, स्वागत है आप सबका SHIVKRUPA CLASSES पर। मैं महेश कुमार वर्मा आप सबका स्वागत करता हूं। दोस्तों ये वीडियो हमारा एसएससी जीडी 2022-23 का टेस्ट सीरीज नंबर 47 है, जिसमें हम लोग सामान्य ज्ञान के जीके व जीएस के महत्वपूर्ण प्रश्नों को कवर करेंगे और देखेंगे कि यहाँ से हमारे कितने क्वेश्चन सही हो रहे हैं। दोस्तों ये सारे टेस्ट सीरीज हमारे आपके एसएससी जीडी एग्जाम 2022-23 के संभावित प्रश्नों पर बनाए जा रहे हैं। तो दोस्तों आप लोग इन्हें कॉन्सेंट्रेट होकर सॉल्व करें, क्वेश्चंस कम सही होने पर पुनः टेस्ट सीरीज का रिवीजन करें, ताकि होने वाली एसएससी जीडी 2022-23 की परीक्षा के लिए आप लोग पूर्ण रूप से प्रिपेयर रहें। तो चलिए दोस्तों, ज़्यादा समय न लेते हुए हम लोग टेस्ट सीरीज नंबर 47 को सॉल्व करना शुरू करते हैं। दोस्तों हमारा पहला क्वेश्चन है, very very important question. Question है दोस्तों, मनुष्य के शरीर में कितनी मात्रा में रक्त पाया जाता है, यानी कि एक स्वस्थ मनुष्य के शरीर में कितनी मात्रा में रक्त पाया जाता है। तो हमारा सही आंसर होगा दोस्तों 5 से 6 लीटर। कितना? 5 से 6 लीटर। दोस्तों एक स्वस्थ मनुष्य के शरीर में 5 से 6 लीटर तक रक्त पाया जाता है। चलिए दोस्तों इसके बारे में थोड़ा सा हम लोग और चर्चा करेंगे ताकि ये क्वेश्चन पूरी तरह से हमारा क्लियर हो सके। ध्यान दीजिएगा दोस्तों, महत्वपूर्ण नोट है हमारा, रक्त एक तरल संयोजी ऊतक है। बार बार पूछा गया दोस्तों, पहले वाक्य से हमारा एक आंसर है दोस्तों, रक्त क्या है? एक तरल संयोजी ऊतक है जो हल्के या गहरे, दोनों स्टेटमेंट ध्यान दीजिएगा दोस्तों, दोनों शब्द, जो हल्के या गहरे लाल रंग का तथा अपारदर्शी होता है। कैसा होता है रक्त? अपारदर्शी होता है। या हृदय एवं रुधिर वाहिनियों में प्रवाहित होकर संपूर्ण शरीर में निरंतर परिभ्रमण करता रहता है। एक स्वस्थ मनुष्य के शरीर में लगभग 5 से 6 लीटर रक्त पाया जाता है। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट दोस्तों स्टेटमेंट है, बार बार यहाँ से क्वेश्चंस बनते रहते हैं। नेक्स्ट देखेंगे क्वेश्चन नंबर 2 को, भारतीय संसद के संयुक्त सत्र की अध्यक्षता कौन करता है? ये हमें बताना है क्वेश्चन नंबर 2 में। भारतीय संसद के संयुक्त सत्र पूछा जा रहा है कि अध्यक्षता कौन करता है। दोस्तों ध्यान दीजिएगा, भारतीय संसद के संयुक्त अधिवेशन को बुलाना व अधिवेशन को संबोधित करना व भारतीय संसद के जो निम्न सदन है यानी निचला सदन लोकसभा, उसे भंग करना, ये तीनों कार्य राष्ट्रपति के द्वारा किया जाता है। लेकिन भारतीय संसद के संयुक्त सत्र की अध्यक्षता लोकसभा अध्यक्ष के द्वारा की जाती है, यानी कि विकल्प नंबर सी यहाँ पे हमारा सही आंसर होगा। नेक्स्ट देखेंगे क्वेश्चन नंबर 3 को। 3 नंबर क्वेश्चन है दोस्तों हमारा, निम्नलिखित में से कौन सा युग्म सुमेलित नहीं है, यानी कि हमें असत्य कथन का चयन करना है। ये नंबर है नींबू जिसके सामने साइट्रिक अम्ल है, बी नंबर अंगूर है जिसके सामने टार्टरिक अम्ल है, सी नंबर सिरका है जिसके सामने मैलिक अम्ल दिया गया है, और डी नंबर समुद्री शैवाल है जिसके सामने एल्जिनिक अम्ल दिया गया है। तो चलिए दोस्तों इसका आंसर लगाने का हम लोग प्रयास करते हैं। हम लोगों को असत्य कथन का चयन करना है कि इनमें से कौन सा रासायनिक नाम सुमेलित नहीं है। तो ये नंबर नींबू है दोस्तों, नींबू का रासायनिक नाम क्या होता है? साइट्रिक अम्ल। तो ये तो हमारा सही हो गया, नींबू का रासायनिक नाम साइट्रिक अम्ल।
बी नंबर अंगूर है, अंगूर का रासायनिक नाम क्या होता है? टार्टरिक अम्ल, तो बी भी हमारा सही होगा। सी नंबर सिरका है, तो सिरका का रासायनिक नाम क्या होता है? एसिटिक अम्ल। सामने क्या दिया गया है? मैलिक अम्ल, तो ये हमारा गलत हो जाएगा, यानी दोस्तों सी नंबर हमारा आंसर होगा। और डी नंबर है समुद्री शैवाल, जिसके सामने एल्जिनिक अम्ल दिया गया है, जो भी सही है। तो सही आंसर क्या बना दोस्तों? सिरके का रासायनिक नाम क्या होता है? एसिटिक अम्ल, सामने मैलिक अम्ल दिया गया है, जो कि हमारा आंसर होगा। विकल्प नंबर सी यहाँ पे गलत है। और जो मैलिक अम्ल है दोस्तों, यहाँ से भी आंसर बनते हैं, क्वेश्चन बनते हैं। मैलिक अम्ल दोस्तों फलों का जो स्वाद खट्टा होता है वो इसी अम्ल की उपस्थिति के कारण होता है, ध्यान दीजिएगा। फोर नंबर क्वेश्चन सॉल्व करेंगे हम लोग। हिंदुओं का तीर्थ स्थल सबरीमाला किस राज्य में स्थित है? ये हमें बताना है दोस्तों। हिंदुओं का तीर्थ स्थल सबरीमाला किस राज्य में स्थित है? वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों, करंट रिलेटेड क्वेश्चन है, बार बार पूछा गया है, विवादों में भी बना रहा है दोस्तों। सबरीमाला विवाद आप लोग जानते ही होंगे। और ये स्थित है दोस्तों केरल राज्य में, यानी कि विकल्प नंबर बी यहाँ पे हमारा सही आंसर होगा। फाइव नंबर क्वेश्चन सॉल्व करेंगे हम लोग। हम्पी किसकी राजधानी है? हम्पी किसकी राजधानी है हमें बताना दोस्तों, बिल्कुल फैक्चुअल क्वेश्चन है। हमारा आंसर होगा विकल्प नंबर बी, विजयनगर साम्राज्य की राजधानी है हम्पी। और विजयनगर साम्राज्य की स्थापना बार बार पूछी जाती है दोस्तों, तो हरिहर एवं बुक्का नामक दो भाइयों ने दोस्तों विजयनगर साम्राज्य की स्थापना की थी, हरिहर एवं बुक्का। नेक्स्ट देखेंगे सिक्स नंबर क्वेश्चन हम लोग। क्वेश्चन है दोस्तों, निम्नलिखित में से कौन सा युग्म सुमेलित नहीं है, यानी कि यहाँ पर भी हमें असत्य कथन का चयन करना है। ए नंबर सोमनाथ मंदिर है जिसके सामने गुजरात है, बी नंबर कामाख्या मंदिर है जिसके सामने असम है, सी नंबर रामनाथ स्वामी मंदिर है जिसके सामने केरल है, डी नंबर महाबोधि मंदिर है जिसके सामने बिहार दिया गया है। हम लोगों को बताना है इनमें से कौन सा विकल्प हमारा गलत है, यानी कि असत्य है। तो चलिए दोस्तों क्वेश्चन नंबर सिक्स को लगाने का हम लोग प्रयास करते हैं। ए नंबर सोमनाथ मंदिर है जो कहाँ स्थित है? गुजरात में, तो ये हमारा सही हो गया। बी नंबर कामाख्या मंदिर है, कामाख्या मंदिर कहाँ स्थित है? असम में, तो सी बी भी हमारा सही होगा। सी नंबर रामनाथ स्वामी मंदिर है जो कि तमिलनाडु में स्थित है, सामने केरल है, तो ये हमारा गलत हो जाएगा, यानी विकल्प नंबर सी यहाँ पे हमारा गलत है। डी नंबर महाबोधि मंदिर है जो कि बिहार में ही स्थित है, तो डी भी हमारा सही है। तो आंसर बना दोस्तों विकल्प नंबर सी, रामनाथ स्वामी मंदिर केरल में नहीं तमिलनाडु में स्थित है। नेक्स्ट देखेंगे क्वेश्चन नंबर सेवन को। भारत के नियंत्रक यो महालेखा परीक्षक की नियुक्ति किसके द्वारा की जाती है? बिल्कुल फैक्चुअल क्वेश्चन है दोस्तों, बार बार पूछा जाता है, तो हमारा सही आंसर होगा राष्ट्रपति के द्वारा, यानी कि विकल्प नंबर सी यहाँ पे हमारा सही आंसर होगा। भारत के नियंत्रक यो महालेखा परीक्षक की नियुक्ति राष्ट्रपति के द्वारा की जाती है। एट नंबर क्वेश्चन सॉल्व करेंगे हम लोग। क्वेश्चन दोस्तों हाइड्रोजन बम आधारित है। दो क्वेश्चन यहाँ से बनते हैं दोस्तों, एक हाइड्रोजन बम एक परमाणु बम। तो परमाणु बम दोस्तों आधारित है नाभिकीय विखंडन पर, वहीं पर हाइड्रोजन बम आधारित है नाभिकीय संलयन पर, यानी कि विकल्प नंबर ये यहाँ पे हमारा सही आंसर होगा। एक क्वेश्चन यहाँ से और बनते हैं दोस्तों जो बार बार पूछा जा रहा है, सूर्य में जो ऊर्जा उत्पन्न होने का स्रोत है, यानी दोस्तों सूर्य की जो ऊर्जा उत्पत्ति की स्रोत है या ऊर्जा किसके कारण उत्पन्न होती है, किस प्रक्रिया के द्वारा होती है, तो कैसे भी पूछा जाए तो नाभिकीय संलयन आप करेंगे, नाभिकीय संलयन के द्वारा ही सूर्य में ऊर्जा उत्पन्न होने का जो कारण है या ऊर्जा उत्पन्न होती है, ध्यान दीजिएगा। नाइन नंबर क्वेश्चन है, टिक्का रोग किस पौधे में होता है? मोज़ेक रोग, लाल रस्ट रोग, इन सब चीज़ों को दोस्तों हम लोग कवर करते आ रहे हैं। तो चलिए यहाँ पर भी दोस्तों टिक्का रोग को हम लोग कवर करेंगे टेस्ट सीरीज के जरिए। तो हमारा सही आंसर होगा टिक्का रोग दोस्तों मूंगफली के पौधे में लगती है, यानी कि विकल्प नंबर ये यहाँ पे हमारा सही आंसर होगा। दस नंबर क्वेश्चन देखेंगे हम लोग। राष्ट्रीय उपभोक्ता अधिकार दिवस, एक क्वेश्चन दोस्तों आपके दिवस से पूछे जाएंगे, आपके सिलेबस में भी मेंशन किया गया है। हमें बताना दोस्तों राष्ट्रीय उपभोक्ता अधिकार दिवस किस तिथि को मनाया जाता है, तो हमारा सही आंसर होगा 24 दिसंबर। धीरे धीरे करके दोस्तों हम लोग जो महत्वपूर्ण दिवस हैं उनको भी टेस्ट सीरीज के जरिए कवर करते आ रहे हैं। सब्सक्राइब करें दोस्तों आप हमारे चैनल SHIVKRUPA CLASSES को इसी तरह के वीडियोस के लिए। अलेवन नंबर क्वेश्चन देखेंगे हम लोग। भारत में बेरोजगारी के आंकड़े कौन तैयार करता है? भारत में जो बेरोजगारी यानी अनएम्प्लॉयमेंट दोस्तों जो आंकड़ा है उसको कौन तैयार करता है? तो राष्ट्रीय नमूना सर्वेक्षण संगठन द्वारा दोस्तों भारत में बेरोजगारी के आंकड़े तैयार किए जाते हैं, यानी कि विकल्प नंबर डी यहाँ पे हमारा सही आंसर होगा। ट्वेल्व नंबर क्वेश्चन देखेंगे हम लोग। योजना आयोग की स्थापना कब हुई थी? ये पूछा जा रहा है ट्वेल्व नंबर क्वेश्चन में। योजना आयोग की स्थापना कब हुई थी? तो कब हुई थी दोस्तों? पंद्रह मार्च 1950 को। यहाँ से दो तीन क्वेश्चन और बनते हैं दोस्तों, ध्यान दीजिएगा। सबसे पहले योजना आयोग की स्थापना कब हुई थी? पंद्रह मार्च 1950 को। दूसरा क्वेश्चन दोस्तों, इसका संविधान में कहीं पर भी प्रावधान नहीं है, विकल्प में दिया जाता है, इसका संविधान में कहीं पर भी प्रावधान नहीं है। ये केंद्रीय मंत्रिमंडल के एक प्रस्ताव के द्वारा दोस्तों बनाया गया था, केंद्रीय मंत्रिमंडल के एक प्रस्ताव के द्वारा। थर्टी नंबर क्वेश्चन देखेंगे हम लोग। बंगाल की बंगाल विभाजन की घोषणा किस दिन से प्रभावी हुई, ये हमें बताना दोस्तों, ध्यान दीजिएगा। क्वेश्चन पूछा जा रहा है बंगाल विभाजन की घोषणा किस दिन से प्रभावी हुई। एक बंगाल विभाजन का घोषणा होना, प्रभाव में आना दूसरी बात है दोस्तों, दोनों अलग अलग डेट हैं, थोड़ा सा कंफ्यूज करते हैं, इसलिए दोनों क्वेश्चन को हम लोग यहाँ पे समझेंगे। सबसे पहले इसका आंसर करते हैं दोस्तों। बंगाल विभाजन की घोषणा दोस्तों किस दिन से प्रभावी हुई थी? तो हमारा आंसर है 16 अक्टूबर 1905 को, यानी विकल्प नंबर बी यहाँ पे हमारा सही आंसर होगा। ध्यान दीजिएगा दोस्तों, एक स्टेटमेंट है हमारा जो यहाँ से सारे क्वेश्चन इसके क्लियर होंगे। कई क्वेश्चन यहाँ से बनते हैं दोस्तों जो एग्जाम में बार बार पूछे जाते हैं। पहला स्टेटमेंट है दोस्तों, ब्रिटिश सरकार ने 20 जुलाई 1905 को बंगाल विभाजन के निर्णय की घोषणा की थी। कब की थी? 20 जुलाई 1905 को। और दोस्तों प्रभाव में कब आया? 16 अक्टूबर 1905 को। इस दिन पूरे बंगाल में क्या मनाया गया? शोक दिवस के रूप में मनाया गया। किस नाम से? शोक दिवस के रूप। बंगाल विभाजन को दोस्तों इस दिन पूरे बंगाल में शोक दिवस के रूप में मनाया गया। रविन्द्रनाथ टैगोर के सुझाव पर संपूर्ण बंगाल में इस दिन को, ये मिसप्रिंट है दोस्तों, इस दिन को राखी दिवस के रूप में मनाया गया। किस दिवस के रूप में? राखी दिवस के रूप में। बंगाल विभाजन समय वायसराय कौन थे दोस्तों? तो लॉर्ड कर्जन थे, जिनका कार्यकाल था अठारह सौ निन्यानवे से उन्नीस सौ पाँच। इन्हीं के कार्यकाल में दोस्तों इन्होंने ही घोषणा की थी। उसके बाद दोस्तों लास्ट पॉइंट हमारा, स्वदेशी आंदोलन जो प्रारंभ हुआ था उसका तात्कालिक कारण था दोस्तों, बार बार पूछा जाता है, बंगाल विभाजन का विरोध करना ही स्वदेशी आंदोलन का दोस्तों तात्कालिक कारण था, इसके ही कारण दोस्तों प्रारंभ किया गया था। नेक्स्ट देखेंगे दोस्तों हम लोग, क्वेश्चन नंबर फोर्टीन है दोस्तों, भारत में बेरोजगारी की किस्म पाई जाती है। यहाँ से थोड़ा सा हम लोग चर्चा भी करेंगे दोस्तों। सबसे पहले इसका आंसर करेंगे तो कौन सी किस्म पाई जाती है, संरचनात्मक बेरोजगारी, यानी विकल्प नंबर सी यहाँ पे हमारा सही आंसर होगा। दोस्तों संरचनात्मक बेरोजगारी आप लोग सुनेंगे, प्रच्छन्न बेरोजगारी भी सुने होंगे। एक दोस्तों स्टेटमेंट है, भारत में तो किसी की अर्थव्यवस्था पाई जाती है दोस्तों, वो कम भूमि पर अधिक श्रमिक अर्थव्यवस्था, कम भूमि पर अधिक श्रमिक अर्थव्यवस्था, यानी कम से कम भूमि पर अधिक से अधिक श्रमिक लगे होते हैं जिनकी कोई आवश्यकता नहीं होती, यानी कि जो काम एक आदमी के द्वारा किया जा सकता है उसमें एक से कई अधिक लोग लगे होते हैं। और जो उसकी उत्पादकता होती है दोस्तों, वो जितने भी श्रमिक लगे होते हैं उनके अवसर से जोड़ा जाए तो ना के बराबर लगभग शून्य होती है, फिर भी दोस्तों उसमें लगे होते हैं। यही कारण है कि भारत में संरचनात्मक बेरोजगारी यानी कि बे, प्रच्छन्न बेरोजगारी देखने को मिलती है। नेक्स्ट देखेंगे फिफ्टीन नंबर क्वेश्चन और सीरीज का दोस्तों लास्ट क्वेश्चन, बर्फ पानी पर इसलिए तैरती है क्योंकि, यहाँ पर हम लोग एक स्टेटमेंट में ही देखेंगे ताकि इससे संबंधित हमारे सारे क्वेश्चंस क्लियर हो सके। सबसे पहले इसका आंसर करेंगे दोस्तों, तो बर्फ पानी पर इसलिए तैरती रहती है क्योंकि बर्फ का जो घनत्व है पानी से अपेक्षाकृत कम होता है। बर्फ का जो घनत्व है पानी के अपेक्षाकृत कम होता है, यही कारण है कि बर्फ पानी पर तैरती रहती है। यानी कि हमारा आंसर होगा दोस्तों इनमें से विकल्प नंबर बी। चलिए दोस्तों एक स्टेटमेंट के जरिए इससे संबंधित हम लोग क्वेश्चंस को क्लियर करेंगे। देखिएगा दोस्तों महत्वपूर्ण नोट है हमारा, ठोस होने के बावजूद बर्फ पानी पर तैरती है। ठोस बर्फ पानी पर तैरती है, पहला इस सबसे पकड़ लीजिए दोस्तों, ठोस होने के बावजूद विकल्प में ऐसे सब देखने को मिलते हैं क्योंकि पानी जब बर्फ में परिवर्तित होता है तो इसका घनत्व क्या होता है, घट जाता है। ऐसी कोई भी वस्तु जिसका घनत्व पानी के घनत्व से कम हो वह पानी पर तैरती रहती है। जिसका भी घनत्व दोस्तों पानी के घनत्व से कम होगा वह पानी पर तैरती रहेगी। बर्फ पानी से, बर्फ जो है पानी से कम घनत्व वाली होती है, बर्फ जो है पानी से कम घनत्व वाली होती है, इसलिए यह पानी पर तैरती रहती है। तो ये थे दोस्तों आज के हमारे एमसीक्यू जिसको हम लोगों ने यहाँ पे सॉल्व किए हैं। उम्मीद है दोस्तों आप सभी लोगों ने सॉल्व किए होंगे और देखे होंगे कि यहाँ से आपके कितने क्वेश्चन सही हो रहे हैं। तो दोस्तों इसी तरह के वीडियोस के लिए आपको आप हमारे चैनल से जुड़ें व चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि हमारे द्वारा दिए जाने वाले सभी वीडियोस आप क्रम से सबसे पहले देख सकें। तो मिलते हैं दोस्तों हम अपने अगले टेस्ट सीरीज के साथ। Thanks for watching.